लेकिन जब आप परियास करेंगे, ध्यान करेंगे, सुमरण करेंगे, कोशिश करेंगे, कम से कम दो कदम ना सही, एक दम चल सकें, कम से कम ज्यादा ना सही, थोड़ा बहुत तो कर सकें, चार घंटे ना ध्यान किया जाए, कम से कम चालिस मिनट तो कर सकते हैं, चालिस मिनट ना कर सके 15 मिनट तो कर सकते हैं, अगर किसी परकार से ना किया जाए, आखे बंद करके ना किया जाए, खोल के तो बैठ सकते हैं, अगर खोल के भी बैठ ना पाएं, तो कम से कम चलते हुए तो ध्यान कर सकते हैं, अगर इतना भी ना कर पाएं, कम से कम उसका धन्यवाद तो क कर सकते हैं कि आपने हमें ये जीवन दिया, मानव का सरीर दिया, सब चीजें दी, सब सुई दाएं दी, सब कुछ परदान करने वाले हो, पर करती में सब कुछ दिया है, तो आपका सुकरिया इतना भी नहीं कर पाते हैं, जब हम लोग इतना भी नहीं कर पाते हैं, इतना भी पाता फिर हम उमीद करते हैं कि हमें परमात्मा मिल जाए और मिल भी अभी जाए कल नहीं आज ही मिलना है हमें परमात्मा से जैसे परमात्मा किसी का रिष्टे नातेदार है बुलाएंगे आ जाएगा पांच मिनिट में और काम हो जाएगा ऐसा बिलकुल भी नहीं है परमात् परचान है अलग सत्ता है सब कुछ सारा ब्रमांड उसके अधीन है उसे उपर ने संसार में कोई है ना था ना होगा यह संभव है क्योंकि उसकी एक पलक पड़ती है एक दिरिश्टी पड़ती है सब के सब ब्रमांडों का विनास हो जाता है और जब वह पलक खुलती है तो र उसका कोई दूसरा कहे कि उधारण दे सकते नहीं दे सकते वरणन कर सकते नहीं कर सकते वो एवरणनिय है एतुलनिय है अनंत है अखंड है लेकिन जब तक आपका यह अखंड जाप सरू नहीं होगा तब तक आप उस अखंड को कैसे प्राप्त करोगे जब तक आपका यह ज अंतर चलेगा कैसे उसको प्राप्ट करोगे सबसे पहले आपको छोटी छोटी चीजों से सुधार करना है जीवन से सुधार करना है अपने अंदर से सुधार करना है जब तक अंदर से सुधार नहीं होगा बाहर से हम कितना भी सुधार कर लें कितना भी परियास कर लें कितना भी हर चीज को हम मेनेज करके देख लें, लेकिन जब तक अंदर में गंदगी भरी हुई है, मन के अंदर महल बरा हुआ है, हर्दे के अंदर कपट बरा हुआ है, बुद्धी के अंदर बुरे विचार बरे हुए हैं, हमारी सोच गलत हो गई, हमारे विचार गलत हो गई, हमार के उपर हैं सत्य के रास्ते के उपर हैं हम कैसे मौक्स के उमीद कर सकते हैं जब तक हम उस लेवल की मैनत ही नहीं करेंगे जब तक हम उस लेवल Bake चड़ाई ही नहीं शुरू करेंगे, जब तक हम उस मंजिल को नहीं बनाएंगे, जब तक हम वहां नहीं चड़ेंगे, जब तक हमें यह नहीं पता कैसे चड़ाई होगी, जब तक हम नाम सुम्रण नहीं करेंगे, जब तक धरम के मारक पर नहीं चलेंगे, सत्य के मारक पर न परिवार वाले जो भगति भाव से जुडे वए हैं किसी ने किसी तोर है प्रमात्मा चुडे हुए हैं किस ने किसी परकार से साथा भजन है साथा रहन सैनिक है सब कुछ अच्छा क्हुंआ है स Negativ बन के सिक्षय भी अच्छी दी है रास्ते भी सब खोल दिये उस और बढ़ने के लिए सायता भी कर रहा है संतों के साथ भी तालमेल बना रहता है लेकिन फिर भी अगर बजन ना हो तो और भी मुश्किल है बड़ी विकट समस्या है अगर इसके साथ केवल ध्यान जुड़ जाए पिर आप देखो कि सनशार के साथ साथ आपका अध्यात्मिक उठान भी उठान भी कितना ज़ल्दी शुरू हो जाता है आपकी शूरती कितनी ऊचे उठने लगेगी ये कूझबलेनी सक्टी कैसे जागरत होती है कोई बड़ी चीजें नहीं है कुण लेनी सकती जागरत का सकती पात शुरू हो जाएंगे एकदम से सब कुछ खड़ा होना शुरू हो जाएगा यह कुछ भी चीजें नहीं है यह बिल्कुल छोटी छोटी चीजें है लेकिन जब हमें आइसास होता है तब तक उमर जा चुकी होती है क्या रे हमने तो समय घुमा दिया कभी हम किसी के पीछे दोड़ते रहते हैं कभी किसी के पीछे दोड़ते रहते हैं और संसार इसंदा धुन्द दोड़ के कारण ही समय गुजर जाता है अगर हम थोड़ा थोड़ा भी संचय करें, कुछ-कुछ भी कठा करते जाएं, जिस परकार से आप अपने काउंट में कुछ न कुछ जोड़ना सुरू कर दो, जोड़ना सुरू कर दो, और भूल जाओ उसको डाल करके, तो वो एक दिन बहुत ज्यादा हो जाता है, उसी परक पार्चे, जब आप ये नाम का बीजवोगे, दरम का बीजवोगे, जब ये दरम का बीजवोगेगा, तो ये धीरे धीरे बढ़ना सुरू होगा, आप इसका पालन पोशन करते रहें, ये वरक्ष बन जाएगा, और एक दिन इतना बड़ा वरक्ष बन जाएगा, इसके को थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा थोड़ा सिंचे करना पड़ेगा थोड़ा सबर रखना होगा थोड़ी मर्यादा बनानी होगी बजन करना होगा और इस पेड को चारों तरफ से समाल करके रखना होगा नहीं तो सत्रू आएंगे आसा तर्शन आएगी और इसको भोग नहीं भोगा, उनके मन के अंदर विचार भोग के उत्पन होते हैं, जिनोंने कोई वस्तु में नहीं खाई, वो लाल सा उत्पन होती हैं, आदमी का भोजन मातर थोड़ा सा होता है, वो करे तरफ्त, लेकिन मन के अंदर इतने विचार चलते रहते हैं, ये भी हम खाएं वो भी हम खाएं ये भी करें वो भी करें क्या कितना भोग सकता है आदमी कितना खा सकता है कितना पीश सकता है कितना जेल सकता है कितना सुखी हो सकता है ये मातर छोटी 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 चीजें हैं एक एक दो दो मिनिट दो दो चार चार मिनिट की लेकिन मानो 24 इस गंटे इनी विचारों के अंदर फशा रहता है, क्या करूँ, क्या ना करूँ, इसी उदेड़बून के अंदर फशा रहता है, कैसे किसको फशा हूँ, कैसे क्या करना चाहिए, कैसे चाल चलनी चाहिए, कैसे खेल खेलना चाहिए, कैसे दिमाग में घुसना चाहिए, कैसे निकलना चाहिए, कितना बड़ा बवंडर बना दिया ये सब कुछ, जब तक मानो इस बवंडर से बाहर नहीं निकलता, जब तक मानो इन चीजों को नहीं समझ पाता, जब तक मानो इन चीजों का ताल मेल नहीं बना पाता, जब तक मानो जागरत नहीं होता, जब तक मानो के अंदर इतना विवेक पैदा नहीं होता, सत्य क्या है, सत्य क्या है, कि सच क्या है, और मुक्ष क्या है, अनेकों सवाल जो घूमते रहते हैं, घूम घूम करके वापिस आ गए, फिर टकराए, फिर वापिस आ गए, लेकिन जो विचार अंदर में संकलब हो जाता है, संकलब का आपके रास्ते कि रुकावट हो, आपके रष्ते में रुकावट पैदा करें, मारग में आपको रोक दें, उची हुः श्तिति को गिरा दें, ऐसे संकलप कंभी मतलों, जो भी संकलप लो, सुध हो, सात्विक हो, धर्म के अनुसार हो, ज्यान के अनुसार हो, और सव्हे बड बारी बात अगर आपने भगती नहीं की और संकलब कर दिया आपके अकाउंट में जो ही कठा वो भी समाफ्त हो जाएगा